आज हम लोग यहां विजे संकल प्रेली इस रूप में पूरे हर्याना के कोने कोने से पार्टी के कारिकरता तथा हर्याना के मेरे धाई क्रोड जनता के जिसको मुने परिवार माना है उसके सभी प्रतिनिदिगन यहां एकत्र हुए हैं और यह उसर ऐसे मोके पर है जब हम लोगों ने जन अशिरवाद यात्रा चुनाव से ठीक पहले इसको सभी नब्बे के नब्बे विधान सबाँ में जाकर आप सब लोगों का जनता का अशिरवाद पाप्तिया है भाईो बैनों हमर यह यात्रा ठीक चुनाव से पहले हम लोगों ने की है पतान मंत्र जी मैं आपको बताना चाहूंगा कि 1966 में जब हर्याना बना था 48 वर्षों में इस प्रदेश में पिछली सरकारों ने ठूब आनिमेत तैं की कोई भी व्यवस्ता इस परकार की नहीं बनाई कि जनता को इसको सिधा सिधा लाब हो सके यहां पांच साल में हमने जनता का पूरा सम्मान किया जबके पिछले 48 सालों में जनता के साथ पिछली सरकारें खिलवाड करती रही भै, जश्ताचार और भेद भाव इस नाते से जनता बहुत पीड़ित थी पांच साल पहले आपके आशिरवाद से जनता ने हमको पहली बार भाति जनता पालिटी की बहुमत की सरकार सोंपी थी हमने इन पांच वर्षों में हर्याणा के लोगों को अपना परिवार मान करके दिन रात एक करके पीछे मुड़ कर नहीं देटा हमने पूरी सेवा की है विकास के काम भी बिना किसी भेद भाव के चाहे कहीं भाति जनता पालिटी का विधायक रहा हो चाहे ना रहा हो हमने हर क्षेत्र में विकास के काम किये सेक्ड़ो क्रोड रुपे के हर विधाम सभा के अंदर काम हुए है और इस परकार से राज काज के जो पुरानी विवस्थाएं है उनको सब को बदलने का काम किया एक परकार से राजनीती का मायना ही हमने बदल दिया आने वाले पांच वर्ष में गाँ हो चा शेहरो चा बस्ती हो हर सोई में पीने का साथ पानी यह नल लगाकर नल से जल वस्ता के अंतरगाद हर सोई में पूचा देंगे ताकि हमारी बहनों माताओं को दूर से जो पानी लाना पड़ता है उस से उनको निजात मिले इसी परकार इस ओफ डूइंग बिजनेस में हम लोगों ने हमारा जो रैंकिंग 2014 में 14 वे नमबर पर थे हमारी रैंकर सुधार करके उत्तर भारत में हम प्रसम सानम ने प्राप्त किया है इस परकार से काम हमने बेताशा किये और इन कामों के कारण से आज जनता आज जनता इसका प्यार हमको मिल रहा है आपने लोग सबा के चुनाव से पहले जो रास्टियता का भाव जागरित किया और उसके कारण से हर्याना के लोग जिस परकार से उम्ड़े दस की दर्ख स्लोग सबा की सीटे भाति जिन्ता पाइटी को जिता करके हर्याडा के लोगों ने रहानमंत्री जी आपको समर्पित की है रोध्तक जैसे अक्षेत्र जिसके बारे में कहा जाता था कि भाति जिन्ता पाइटी कभी जीत नहीं सकती या इस रोत्तक की धर्ती पर भी भारती जन्ता पायटी ने लोकसभा के सीट जीत करके और आपकी जोले में डाली है और इसमें से स्वाभाविक रूप से एक वातावण बना कि हम हर्याणा में अगली सरकार एक महिने के बाद जो ये सरकार बनने का समय आएगा निश्य रूप से हर्याणा का जो 75 पार का जो मैं लक्ष रखा है वो 75 पार का लक्ष आपके आशिरवाद से हम पूरा करेंगे ऐसा मेरा मानना है और मैं यकीन दिलाता हूँ अपने हर्याणा की जनता को कि आने वाले समय में हलांके काम बहुत किये तो भी बहुत से काम करने शेश हैं उस गरीब जनता को जो आज भी कहिना कहीं दुखी है पिडित है उस किसान को जिसको भाव पुरा देने के लिए हम पुरा पितन कर रह हैं फिर भी किसी इलाके में जिली पानी की कमी है किसी इलाके में उसको कोई भी तकलीफ है उसको दूर करने के लिए हम दिन रात एक की हुए है मैं आशा करता हूँ कि इन अगले पांच सालों के लिए हर्याणा की जनता हमको अपना अशिरवात देगी और उस अशिरवात क बहुत सी योजनाओं में आगे बढ़ रहे हैं उन योजनाओं का बहुत से प्रदेश्ट वैसे हैं जो हमारी योजनाओं को फॉलो भी कर रहे हैं तो इन योजनाओं को और आगे बढ़ा करके हम हर्याना को देश के सभी राज्यों में सबसे आगे लाएंगे